यूद कानर में आपका स्वागत है मैं सियुकमा प्रजापती आजमगर के विकास खंड फूलपुर के बेला इमादपुर गाउं का हाल बेहाल बात यहां है कि परधान का कारकाल भी समात हो गया है लेकिन गाउं का विकास एकदम सुन आई हम आपको बताते हैं उत्ताप्रद खंड हर्मर पाली थीन लगाकर राध गुजारते हैं यदि हलकी फुलकी बरसात हो जाए तो परिवार की नीध हराम हो जाती है और अपने भाग को कोशते हैं ग्राम परधान असुक राजभर पूरे पांच साल पिताने के बाद भी गाउं में किसी भी प्रकार की सरकारी ब अच्छा तो क्या हुगा आपको आवास नहीं मिला तक पांच साल में अभी ना जाओ पर दान से ती तो तो पांच साल खतम हो गया मिलत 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 पांच साल खतम हो गया मिली कि ऐसे रहा तब तब कैसे गुजरबसर आप लोग खो रहा है हमारे पर आने की सिदन होई गया अच्छा का मैं ना करता तक थे तींटे लड़ी का जिया हुआ हम कैसे कैसी जियावत है कैसे बड़ी परफानियों के आरवाज से आप अपनलाई के और गाओं के तमाम लोग तमाम लोगा भी आवास नहीं मिला है अब आपको बताएए आवास मिला है नहीं मिला आपको माता जी ना मिला आपको ना आप लोगों को मिला है बताएए लगा अवास मिला इसमें किसी को सभी लोग सभी लोग कच्छे माकान में आप लोग रहा ना मतामा अवास नहीं है तो क्या कहीं आप परधान से कच्छा माकान में आप रहती हैं मातारी आज भी यहां पर चूले पेलो खाना बनाते दिखते हैं आवाज भी इन परिवारों को सिर्फ अस्वासन की घुटी पिलाते ग्राम परधान का कारकाल भी समाप्त हो गया है इमादपूर की केवल पत्ती अनीता अर्चना सारदा चंद्रमा राजबर सीला राजबर सेटा राजबर आदि महलाओ ने अवास मुहया कराय जाने की सरकार से मांग की है आजमगड ब्यूरों नीरल प्रजापती की खास रि